एक बार फिर इंडियन टेलेविजिन पे दुनिया का सबसे बड़ा कुकिंग रियालिटी शो मास्टर शेफ इस बार और भी बड़ा और भी बहतर कमान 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 गो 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 वर्ड के कोने कोने से 16 टालेंटेड होम कोक्स कॉम्पीट करेंगे एक दूसरे से आखरी 10 मिनिट टाइम से और अपने आप से यारी नहीं हो रहें सब की नजर मास्टर शेफ इंडिया के टाइटल पे लेकिन ये जफर आसान नहीं होगा हम है दे वेस्ट इन मॉंबाई के इटालियन रेस्टान फ्रेगो में आप लोगो को पचास के लिए इटालियन खाना बनाना है यहां कदम कदम पर टेस्ट होंगे उनके कुकिंग स्किल्स और बर्खा जाएगा उनका होना आज आप लोग पुलीस ऑफिसर और केडिर्स को अपने हाग से बना हुआ खाना खुद खिलाएंगे कुकिंग की क्वालिटी को कुकिंग के पैशन को और कुकिंग की मुश्किलों का डेवल अप करने आएंगे दुनिया भर के रिनाउंड शेफ्स आज आपको एक हेड-on बैटल करने पड़ी और सपनों की फ्लाइट टेक आफ करेगी औस्ट्रेलिया के लिए कुछ भी और्डिनरी नहीं होगा और जो एक्स्ट्राइडिनरी होगा वही होगा मास्टर शेफ इंडिया वो घड़ी आ गई दो मोमेंट अव टूथ इसे का बहुत जादा इंतिजा था मुझे मेरा जो सपना ये खाने बनाने का वो में आच पूरा करने बाला हूँ मैं इतना खुश हूँ, इतना खुश हूँ, बहुत खुश हूँ मैं जहां से आई होँ, बहां से इस मुकाम तक पहुचना मेरे ये एक बहुत- vagy बड़ी बाती यह जो जो जोनी शच्टोरी ए बहुत पॉसटिवा टिजुटीची शचार्ट टार्टोरी ए ए I can do this. I'm here to win it! Oh!!! Wow!! Wow!!! Oh my God!!! यह यह जी किछन है? Is this real? मैं जहां देख रही हो, मेरी नजर जहां जा रही है It is such a pleasure and it is such an honor कि मैं इस kitchen में हूँ और आज मैं इस kitchen में cook करने वाली हूँ Amul presents MasterChef India आपके सपनों की तरफ, आपका पहला कदम ये है MasterChef Kitchen Come on guys, loud up! It doesn't get bigger than this guys जब हम आपसे पहली बार मिले थे तो आपको ये अपरेंस दिये थे अब MasterChef India Season 5 के विनर को मिलेगा में को जब ने पता नी क्या होगा और जैसी वह इसको रोटेट कर रहे है तो अंदर ऐसा रहे हैं कि ओ, क्या है, क्या है जैसे वो रोटेट हुआ, सब लोगों के मूँ बस खुले के खुले रहे के. Oh my god, is the master chef quote. Yes, yeah, I want this. मैं इसी के लिए ही आया हूँ या पर, यही एक ऐसी चीज है जो मझे खुमकुक से एक शेफ का टाइटल दे सकता है. विनर को कुछ और भी मिलेगा. मेरे एक रेस्टराउंट के किचन में प्रोफेशनल्स के साथ काम करने का मौका. उस किचन में एक्स्पीरियंस लेना, उसके साथ काम करना, उसका गाइडन्स लेना, वो एक ऐसी ओपरचुनिटी है कि किसी और को कभी नहीं मिलेगी. आप सब के पास अपने नाम का एपरंड है, लेकिन कोई एक ऐसा शक्स है जिसके पास एपरंड तो है, लेकिन उस पर कोई नाम नहीं है. शिलक्षमी जी. येस, सर. आप हर चालेंज में कुक करेंगी, लेकिन जीतने के बावजूद, आपको एलिमिनेशन चालेंज में भी कम्पीट करना पड़ेगा. ओके सर्थ. मुझे तब समझ में आया कि ये नाम मुझे लेना इतना आसान नहीं है, पर फिर भे मैं लड़ू में. अगर आप इस हफते इलिमिनेट नहीं हुई, तो आपको मिलेगा अपने इस एपरिन पे अपना नाम. थांकियो, सर्थ. और अब बारी है, मास्टर शेफ किचिन के पहले चालेंज की. आप सब के स्टेशन पे रखा है एक बॉक्स. ये है, मिस्ट्री बॉक्स. ये है, मिस्ट्री बॉक्स. इस बॉक्स मंतं से अपको कम से कम, 4 इंडूट्स के स्टम्सूण के इस थाविदिय। अपने अपने मिर्ष्री बोक्स खोल कर देखिए I am hoping कि जो ingredients अंदर हो वो मेरी style of cooking को compliment करे आज के मिर्ष्री बोक्स में है एलाइची केला निकी छोटा मीठा केला पालक, बीटूट यानिकी चुकंदर और इंच यानिकी संत्रा हरी मिर्ची, फ्रेश धनिया, कच्छी घानी ओयल, बादाम, चक्री फूल यानिकी स्टारनीस और साथ में है चिकन मेरे दिमाग में बहुत सारी recipes आने लगी मैं सोच रही हूँ कि मैं कैसे उसको consolidate करूँ और कैसे उनको use करूँ तो दे मैक्सिमम अभी विकास ने आपको रूबरू कराया आपके इंग्रीडियन्स के साथ कही नहीं मैं और ज़रावर थोड़ा लेफ्टाउट फील कर रहे थे हमारे पास भी एक मिस्ट्री बॉक्स है तो अधिन नहीं कि इसके अंधर कि इतना बड़ा इंगिटेर क्या हो सकता है यह हैं कोकिंग एक्विपमेंट्स इन सारे एक्विपमेंट्स में से आपको कम से कम दो एक्विपमेंट्स का इस्तेमाल करके अपनी डिश मुकमल करनी है यानि चार इंग्रीडियन्स दो एक्विपमेंट्स और सिर्फ एक डिश यानि फो टू का वान इस दिश को प्रपेर करने के लिए आपके पास है 90 मिनिट्स और इन 90 मिनिट में हम लोग हर स्टेशन पे आएंगे आपकी प्रोग्रेस चेक करेंगे और फिर सिर्फ वही पांच डिश टेस्ट करेंगे जो हमें सबसे ज़्यादा प्रॉमिसिंग लगेंगी और जो हमकुक इस चैलेंज को जीतेगा उसे अगले चैलेंज में मिलेगा एक बहुत बड़ा अडवांटेज ये चैलेंज में जीतना चाहती हूं और वो अडवांटेज भी ताकि सेकेंड चैलेंज में मुझे बाकी कंटेस्टेंज के ऊपर एक एज मिले Master Chef Kitchen का पहला चैलेंज 4, 2, 1 और आपका समय शुरू होता है Up, come on, go अधर से उधर भागरे कंटेस्टेंज सारे और मुझे सबसे टेंशन होने है कि में लूँ क्या ये लूँ ओ लूँ ये उठाउँ ओ अठाउँ मेरे दिमाग में इमेडियतली नूडल्स के बारे में तौट्स आने लगी तो मैंने सुचा कि पास्ता मेशिन से नूडल्स बनाओ आज मैं बनाने वारी हूँ, a dessert platter, ice cream होगी, जो smoked chili और धनीय की फ्लेवर की होगी और उसके साथ में थोड़ा सो औरेंज जैस भी तानोगी और उसके साथ बीटरूट का हलवा होगा I really want to do well today और मैं चाहती हूँ कि मेरी पहले चैलेंज में मेरी डिश भी चखी जाए तो मैं अपनी पूरी जी जान लगाने वागी हूँ Dinesh, hi sir. How are you doing buddy? Not too bad sir, I think I'm on time today एक चीज मुझे आपकी बहुत खास लग रही है, आप बिल्कुल हरबढ़ात नहीं कर रहें बना क्या रहे हैं आप आज मैं बनानास फॉस्टर का एक ट्विस्ट बना रहा हूँ वो एक classic American dessert है तो उसको मैं थोड़ा सा डीकंस्टरक्ट कर रहा हूँ जो के I think मेरी खास्तियत है डीकंस्टरक्ट करना तो मैं ये उप्पम का पान को इस्तमाल करके Dutch Pancakes बना रहा हूँ उसकी अंदर मैंने और इंच असका फ्लेवर डाला है Innovative, very innovative अब पच्टी को इस तरह से वाफल्स के लिए यूज करना इस वेरी क्रेटिव All the best! Thank you, thank you so much! Homecooks, आदा समय हो चुका है सारी तुनिया को इंप्रेस करने के लिए वस्बचे है पुरे 45 मिनट्स समयंता, क्या बनारी हम? I'm making a beetrootstani's ice cream with almond crumb and a few other elements Italian meringue Lot of elements? Yes All elements are making? Orange ka curd And if I have more time, maybe anything with the banana All right, wish you all the best Thank you, thank you sir मेरा मिस्टरी बॉक्स है तो उनी फाइफ पीपल अगो बी टेस्टेट एंड मुझे ऐसा कुछ बनाना है ताट विल संड़ और जज़स मेरा टॉप फाइव में नाम अनॉंस करें जा बना रहे हैं? सर मेरा बीडर आपके मेरा चरन नहीं है करें बीडर आइसक्री या अनौ मेरा बीडर आइसक्रीम कर बेंगा जाए कि अर्ट बीड़र अ कोछि बिल्कुल इसी तरह की चीज विल्कुल अब के पीछे सवांथा अभी बनारी समान्था भी बिल्कुल वही कर नहीं है सेम टाइब की दिश है, सेम टाइब की एकुप्पंट है देखना तो यह है कि आफ दोनों में से जिश किसकी हमें जादा पसंद आती है Okay, all the best. Thank you. मेरे जुआ में स्टेस्ट डबल बिल्ड़ बिल्ड़ अपुआ बड़ मुझा स्लिए इसको और कुछ नहीं मिला बनाने के लिए हैं मात्यों की किछन में वही चीज बना दी जो मैं बना रहा हूँ I come to know कि जो मेरे सामने अजे है उसकी सेम प्रॉनेंस है यह पेले से ही मुश्किल चालेंस था And I think now I have even more pressure Home Cooks एक घंटा पूरा हो चुका है आपके पास सिर्फ 30 मिनट बाकी है अभी लाक्षा जी Yes chef देख तो अगे मेरे को बड़ी आपने बना दी है ravioli Yes chef It's hard नी थोड़ी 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 मोटी नी है बाट जादा इसका तरीका आपको बता तो मैं चोटना सा थिक है अब हाथ लगा के बता सकते है हाथ लगाए बाट थिक है It's hard It's hard It needs to be cooked some more So, what happens? I feel like I'm eating a lot of meat I'll try to make it thinner again I'll try to make it thinner again I'll give you Amulka Nuska I made the first curd It wasn't good consistency I was hoping that the second try will become good But the second one was even worse It was completely unusable It was completely unusable I realized that the curd is not made of curds And with that, it was an orange ingredient that I had to use in the dish So, I have only three ingredients from the mystery box Right now, the first thing in my mind is to use the banana in my dessert The last thing in my kitchen from the master chef's kitchen from the master chef's kitchen from the master chef's kitchen is the last five minutes Come on guys This is now or never आश्मा आउड में अपका प्रेंग ये चयाए तरह आपक प्रेंग सब्सक्राइब अचुग अच्छिछू पिर टेंख अच्छू जा आदा जाए इस ताम अपकी प्रेंग नाइग टेंग कियो जाए एक अड़्ी टीजिए टीजिए मुझेने न्से पूंध फॉर इंड प अर्यूरी एक मिनुट साथ सेकंड आपके पास इस ताम प्यापके प्लेट सच जानी चाहिए अर्यूरी एक मिनुट सेकंड दस नौ आप साथ छे पाच चार तीन दो एंग अर्यूरी एक मिनुट सेकंड प्लेट आपके प्लेट आपके प्लेट प्लेट नहीं गया तैसे में पीछे मुट समयंता को देखा उसका डिश एक तम ऐसा ही लगा जैसे मैंने सोचा दा सबकी डिश इतनी सुंदर बनी विया और सबने अलग इनोवेशन अपनी डिश में डाला है तो I'm not happy with the dish and I know कि अब मैं उन में से नहीं होंगा जो वो पांच डिश होंगा Home Cooks जैसा कि आपको हमने पहले बताया था कि आज हम सोला नहीं सिर्फ पांच डिश टेस्ट करेंगे इस वगत फर्स आने की होड नहीं है इस वगत होड यह कि मेरी डिश जो है वो जाजिस उठा के कम से कम खाये तो सही जिनका मैं नाम लेन वाला हूं वो अपने डिश हमें पेश करेंगा Anaga It is very encouraging कि उन्होंने मेरी डिश इस काबल समझी कि वो टेस्ट करेंगे Anaga, जी, आपकी डिश का नाम क्या है? मेरी डिश का नाम है East Meets West. मैंने चार से जादा इंगेंदिंश यूजे इस करें बीट, मिर्च, धनिया, आमन्स, बनाना, और इसके दो चीजे मैंने हटकी की, मैंने ब्लो टार्च का इस्तमाल करके चिली को स्मोक किया, और उसके बीज निकालके मैंने वो चिली और सिलांट्रों के साथ इंफ्यूस किया था आइस्क्रीम. Oh, interesting. So, देखे हैं, ये कॉंबिनेशन कैसा रहता है. सुनने में अट-पथा लगता है कि धनिया और चिली के फ्लेवर की आइस्क्रीम. But let me tell you, this ice cream just blew me away. Thank you. बहुत अच्छे फ्लेवर से इस आइस्क्रीम के जो सेंस बालंस है. तीखे का, नीथे का, और धन्ये का, is just mind-blowing. Thank you, chef. Dessert is not my strong point. और डिजर्ट बना के, ऐसी डिश से यार करना, जो जो जिसको पसंद आए, ये मैने सपने में नी सुचा था. All right, home cooks, अगली डिश, हुमारे सामने लेकर आएंगे, Ajay! मेरा नाम, में तब डिश को देखता है लेगा, और मुझे भूली के में डिश लेकी जाना है आपे. क्या वे एक्सपेक्ट निकिया था? बिलकुल दी. इसे चिली फ्लेवर्ड टार्ट करंबल, औरेंज कर्ड है, बीटूड आइस क्रीम, स्टार लेनिस के लेवर के साथ, और एटली मेराइन. शक्कर डालते वका हाथ कही स्लिप तो नहीं हो गया थोड़ा सा. मुझे लगता है कि आपने शायद अपना पूरा डोंगा इसी के अंदर मेराइं के अंदर ही ढाल दिया है. मेराइंग में कई बार लोग ब्लोटॉच उस करते हैं, आपने ब्लोटॉच उस करे थी? आमन चिक्की? या, आमन शॉल्ट चिक्की. हॉस, अजे, आपने तो सीधा मुझे दिल्ली की सर्दियों की याद दिला दी. गचक, my favorite. गचक, रेवडी. रेवडी. वेरी वेल मेड, बालनस अच्छा है, मिठा कंट्रोल में है, लगी ली, फिर रांगी तरह नहीं. Thank you. Great job. Thank you. It feels so good. पहले कुप चैलेज़ने मेरा दिश टॉप 5 में आया. Let's see, किसको अद्मेंश में ताया. आप जिनके दिश हम टेस्ट करने वाले हैं, वो हैं, समान था आपकी. For a second, I just stood back, क्युकि मेरा कॉर्ड नहीं है प्लेट पेट. Chef, आज मैने बीठूट और स्टानीज आइस क्रेम बनाया है, with almond crumb, italian meringue, and candied banana. जब दो डिश एक जैसी चूज होती है, तो एक perfect standard मिल जाता है टेस्ट करने के लिए के कौंसी बहतरीन है. Let me try it out. Let me try it out. If we have a comparison in the dish, if we have a advantage in the dish, then my loss will be the one. Crumble is really good. Right amount of sugar. After this taste, we have to have to think about that in the dish, जादा बहतरीन दिश कौंसी है. Good job. Thank you. I was so scared, कि my dish is too simple, but you know what? That is what got me to the top five. हमारे अगले home cook, वो है आशिवा. ये एक खटी मिठी मिलिफूई है, जादा है, and with chili and coriander ice cream. मिल्फिय का मतलब पता है? Thousand million layers. Million layers, यानि बारीक बारीक पतली layers. मिल्फिय इसको बोलना शायद ठीक नहीं है. नाम गलत है, डिश का टेस्ट नबल होना चाहिए. कुरियांडर, chili, ice cream. कुरियांडर और chili, जो अकसर हमें सबजी के जाद फ्री मिलती है. आज वही धन्या और हरी मिर्च एक ice cream को लिफ्ट कर रही है. Thank you, sir. Thank you. Great effort. Very well done. Thank you, sir. अब बारी है वोस्त लास्स दिश की. मैं बस होग करी हूँ की अगला नाम मेरा हू, अगला नाम मेरा हू. पांच्वी डिश को हम टेस्स करेंगे, वो है, Dinesh. Chef, आज मैंने एक American dessert, Banana's Foster's inspiration ली है. मैंने Star Annies यूज किया है, और मैंने डच पैंकेक्स की साथ बनाया है, और इन सेगमेंट्स को मैंने कारमलाइज किया है, और बनाना को भी मैंने बूले किया है. इजाइन है कि सब कुछ थोड़ा थोड़ा लेके, एक बड़ा सा स्पूनफूल बनाई है. मैं मैंचेस्टे में पला बड़ा हूँ, लेकिन मेरे रूट्स नवजारी गुजरात में है. मैंने लौप बड़ा था, क्योंकि मेरे पैरेंट्स यही चाहते थे, कि मैं एक वकील बनाऊ. लेकिन मुझे हमेशा सही पेष्टी शेफ बनना था. उसको खाने मेने पहले से ही बट सौक था, छोटा था ने तब से. मुझे कीचन में हर गले लग जाता था. मैंने हमेशा यही सबना रहा है, कि मैं इंडिया में एक आर्टिजनल पेटिसरी खोलू, और मास्टर शेफ यह सबना पूरा कर सबता है. माबापों के दुआ है कि आप जित के आए. कि आपने कैरमल का सितमाल किया है, निरिया पंप स्टाइल में अपने बना के अपने, अपने 10 डिजर्ट का. बहुत जबर दस्त है क्योंकि आपने गरम-गरम कैरमल के जो उसके उपर लगाया, तो थोड़ी देर के बस सेट होगी वह, एकलेर के तरह. जी. तो तौफी का तेस्ट आरफ में स्टार इनीज बहुत जादा प्रनाउंस्ट. अज जिस बात्से में सब सादा इंप्रेस था आपसे, युवर वर्यूर्णाइज. थैंक यू. मैंने इं लोग की जो मीती उसको मैंने तोरी नहीं है, मैंने किसी को डिसपॉइंट ने किया है. I'm happy with myself and I'm happy that I kept the judges happy. MasterChef Kitchen का पहला चालेंज. The HomeCooks, जिसकी डिश MasterChef Kitchen का पहला चालेंज जीती है, वो HomeCook है. Dinesh. सारे डिशिस बहुत अच्छे हैं, लेकिन जजज इसको मेरा सबसे ज्यादा अच्छा लगाई. बहुत बड़ा confidence boost है. यह शुरू आती अच्छी है. So Dinesh, ready? अपना एड्वांटेज देखने के लिए? Jee sir. आईए मारे साथ. इस टाइम दिमांग में चल रहा है कि Dinesh, क्या इंग्रेडियेंट फूस करेगा, अगर उसे मौका दिया जाएगा, तो सबजी लाएगा या बल लाएगा. Dinesh, अभी सिरफ आपको यह पता चलेगा, कि अगले चैनलेंज में, आपका कोर इंग्रेडियेंट क्या है? Amazing. Okay. Are you ready? Jee sir. यह है बटर बीन्स. इसे का जाता है हिंदुस्तां के कुछ एरियास में, वाल. वाल. यह है आपके चैनलेज का कोर इंग्रेडियेंट. Jee sir. इस एद्वांटेज के बचे से मेरे चांसे और बढ़ गए है कि मैं एक बहुत अच्छा सा जिश पना सकता हूँ. पर मैं आपको कुछ और दिखाना चाहते हूँ. Ready? Jee sir. यह है फ्लेवरिंग एजेंट की एक आप्शन. कोका. Jee. यह यह आपका दूसरा फ्लेवरिंग एजेंट. करी लिएस. और यह तीसरा फ्लेवरिंग एजेंट है. केसर यानि की साफरन. आपका एड्वांटेज है कि इस कोर इंग्रीडिंट के अतर, आप चूस करेंगे अपनी मन मर्जी का फ्लेवरिंग एजेंट. और बाकी के होमकोक्स वो फ्लेवरिंग एजेंट यूज़ करेंगे जो आप चुनेंगे उनके लिए. जी, शार. अब मैं थोड़ी राजनीत्री के बारे में सोचने वाला हूँ. अगर मैं दूसरों के लिए ये मुश्किल चैलेंज बना दू, तो मेरे लिए असान हो जाएगा. दिनेश, इन तीन फ्लेवरिंग एजेंट्स में से, ऐसा कौन सा फ्लेवरिंग एजेंट है, जो किसी भी डिश में हम डेखना नहीं चाहते है? At the end of the day, ये एक competition है, तो मैं इतना बेवकूफ नहीं हूँ, कि मैं इतना आसानी से ये competition सबको देने वाला हूँ. And boom! The kokum goes out! Dinesh ने सबसे पहला क्लोश को कम पे जाके रख दिया, जिसके लिए मैं होब कर रही थे, कि वो ही इंग्रिडियन चला गया. And Dinesh, आपकी डिश में हमें कौनसा फ्लेवर बिलने वाना है? मुझे करी बता चाहिए, मुझे पता ये कैसे जाते है वाल के साथ, कैसे इसके साथ एक अच्छा सा जिश बना सकता हूँ. यानि आप 15 लोग साफरन का इस्तमाल करके बनाएंगे अपने अगली देश. साफरन वैसे एक बहुत इंग्रिडियन्ट है, मैं सके साथ कुछ भी कैसे कंबाइं करूंगी, I'm so scared. कुछ नाल के साथ 6 साथ से काम कर रहा हूँ, एक अनाल को साफरन पिलकुल ना पसंद है. I don't like saffron. Make me fall in love with saffron. That's your challenge. Okay, chef. मैं अपने में सोच रहा हूँ, कि chef कुणाल को saffron बिलकुल पसंद नहीं, मुझे बिलकुल पसंद नहीं. अब मैं कैसे उनको प्यार करवा हूँ इससे, ऐसे हवाजे, ये लो, saffron करो प्यार. आप सब के बास हैं 60 minutes. जिसकी डिश सबसे अच्छी होगी, वो home cook अगले challenge में participate नहीं करेगा. और जिसकी डिश सबसे weak होगी, वो जाएगा सीधा elimination में. शीलक्षमी जी के साथ, एक और बात बता देता हूँ आपको, आपके सामने है, Amul Parlor. आप इस पालर में से, आपकी मन मर्जी के कोई भी ingredients, चूज कर सकते हैं. लेकिर आपके बास होंगे सिर्फ, parchment. इसे कहा जाता है, invention test. यानि कि आपको अविशकार करना है, एक नहीं टिश का. If you're ready, then your time starts, now. वहाँ बहुत बहुत है. जहां मसाले रखे हैं, बहुत बीध है. जहां डेरी प्रोड़क्स रखे हैं, वहाँ भी बहुत बीध है. तो ऐसे सब्दी के सेक्शन आगे, सामने आलू दिखने हैं, बड़ी नूट्रल चीज है. जहां में आया कि भाई, हम जो रोस्टी बनाते हैं, उसमें कभी राजना बर देते हैं, कभी प्रीज बर देते हैं, वहाँ नूट्वाल? कमान गाईज, कमान. Homecooks, तिरफ पच्पन मिनिट बाकी. मैं फड़ा फट एक्विप्मेंट पंट्री की तरफ भागी, सबसे पहले पास्ता मिशीन उठाई, क्योंकि मुझे बता है, मैंने पास्ता बनाना है. Cや यह बारबा जड़े देश्ट, तो मुझे देल तो जीत रही है, जुबा में इसर करना, नजर पर भी एसर करना, नजर इस ब्स चाहिए. हुरी है category मैं बनाराह हुए जिसमें कोषी करी हुए हुए दो तरह की कबाब बने और साथ जिसमें बनाराह जिसमें बना एक साफरय파फ निर्शक ढ्लाराए हुए एक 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 साफरयम युकरण दिप alerts Apple कोशीम कर रहा हुए का साफरयम युगर जिया डिर pregnant एक पिच्छर है हिंदुस्ता में गुंडाराज। गुंडाराज। आज इस किशन में लगते है तरह गुंडाराज चल रहा है। बना क्या रहा है? मैं गुजराथी संभारो बना रहा हूं बाल के साथ और उसके साथ एक छोटा सा 5-6-8 फिश का फिले है और एक कड़ी पता फोग। एक बात मैं आपको बता दूँ कि जब एक बार इनसान ओलम्पिक गोल्ड जी जाता है तो अगली परफॉर्मेंस उसकी उससे बहतर होनी चाहिए क्योंकि उससे एक्स्टेशन बहुत जादा होती है जी शब मुझे उस्तिका जा रहा है ती कॉन्फिटेंट मेरे ओपर प्रेशर है लेकिन मैं कॉन्फिडेंट हूं कि मैंने अपने लिए एक एजी इंग्रीडियन चुना है दूसरे कंटेस्टेंस को एक डिफिकल्ट क्यों पनाएगा है अब सिर्फ पच्चिस मिनट बाकी है कमार अदर खंटा चला गया ना मेरा पास्ता रिदी इना मेरे बटर बीन बॉल्स रेडी है मैं फिर फटा फट दो अपना मिशीन में डाला और फिर उसमें इसमें चिपक राए उसमें चिपक राए तो फिर ठीक से पारी रोल किया तो पारी रोल किया है फाइनली थोड़ा सा कुछ रिलीफ लगा कि कुछ तो बन रहा है एक लिस्ट मैं कुछ प्लेट पर तो डालने लाए बन जाएगा धे वियूटफल स्मेल बना कि कोशिश कर रही हूं और सैफ्रन क्रीम सास और शाइगा और साफ्रन क्रीम सास को करें गया को कुछ मिठा बनाना चाहरी थी आप किती डिशे बना यहां मैं दो डिशे बना एं अच्छा आपको इबात का धाम रहे हैं जिवां को यह झुछ को तो सरब इस पे बेस्टी आपने किती दिशे बनाई हैं बिल्कुल हम एक दिश की परफेक्शन को जज करते हैं जी, that's what I'm going for आज मैंने प्लान करें अगर मैं उस पे एक्जिकुट कर पाती हूं तो मुझे पक्का यकीन है कि मेरी दिश सेफ हो जाएगी अगर मेरे से गलती हो जाती है और एक पी ऐलिमेंट चूप जाता है तो सीधा ऐलिमिनिशन चैलेंज में जाने के चांसे से I'm really hoping कि ऐसे ना हो HomeGoods, आखरी दस मिनिट इस वक्त आपका खाना प्लेट पर सजना चाहिए Come on guys, start plating, come on Pongal is ready I was like really happy And I had to put up a blue-looking dish HomeCooks, आखरी दस सेकंड दस, नौ, आथ, साथ, छे, पाँच, चार, तीन, दो, एक That's it, please step back from the counters Siddhar, अपनी दिश लेकर आईए Thank you Kesari wal kabab with paratha That's the name of my dish एक Arabic yogurt dip, वो भी केसरी है साथ में एक mint coriander chutney का glaze मने दिनी कुष Siddhar, I love the way जिस तरीके से आपने वाल का इस्तमाल करके ये कबाब बनाया है Thank you, chef इसके निर साफरन का फ्लेवर उबहर कर आँ रहा है And, बजे साफरन कुछ खास पसंद नी है I love this dish Beautiful Thank you so much, chef Good job Thank you सबसे पहला थोड़ है कि मैं इलिमिनेशन में नहीं जाऊँगा मैंने एक पोंगल बनाया है इसमें जीरा और पेपर है और बटर एंड काशुदान authentic पोंगल, कितना स्पाइसी होता है पेपर ज्यादा होता है कितना ज्यादा है कितना ज्यादा पेपर लेवरे पता है इतना के साफरन और वाल का फ्लेवर किल कर दे मैं इस रिष्ट के अंदर तीन फ्लेवरें जो उभर कर आ रहे हैं पहला पेपर दूसरा पेपर और तीसरा पेपर I'm sorry, beyond pepper मुझे कोई फ्लेवरं नहाना कुछे इस कांटेस्ट में खेल्स को बहुत ही जरूरी है डिलोत नो मैं वाव भुप हुपकर आश्रीश न किzer्ध歌 प्रेजि kinda काई वाव पर गत screening अंछा साथ प्रक्राइब दो नहीं मुझे इसमें बटर बीन्स का पॉपर यूज दिखाई दे रहा है और नहीं सैफरन का जादा फ्लेवर तीनों जजजस को डिश इंपरस्ने कर पाई तैट पिशी कि इस ऐलिमनेशन रांड मुझ से जादू नहीं है यह बाल के रोस्ती है सात में चट्नी और कोकलट राइस बिज्जागरी बिज्जागरी चाओं यह जी होँ परस्नली मुझे रोस्ती बहुत पसंद है उसके अदर जो बाल का बाइट है एक्सिलेंट, जो चावल हैं, जो केसर भी है और गुड़ भी है, एक बहुत अच्छा कंबिनेशन है, ये डिश एक बहुती सोची, समझी, बहुती सुल्जी, बहुती टेस्टी डिश है Thank you, Pradeep जी, जी I'm very honored I actually feel like coming and giving you a hug Yes, sir My dish's name is Flavors Val to Val, in the center is Val ravioli with saffron cream sauce, in the center is Val bhaji with green mango chutney Anaga, yes Saffron cream sauce in saffron star Ravioli में, Val star है और इन दोनों से भी better cheese मुझे लगी आपकी जलिए ये sauce Thank you If I have come to you, I have told you that I need one perfect dish You have been close to perfect Thank you, Chef Your love Thank you Thank you Thank you मैंने हर बार यखनी नॉन वेज़ के साथ खाया है पहनी बार वेज़टेरिन खाया है ग्रेज़ब भुझ पता हिंदुस्ता में ने इस्तमाल किसने गर्मेश किया तो तो किस्ट्री में आपका नाम पहले लिखा जा चूका है थैंक यू शॉप्राइस बिगूस्ट बिगवार वाल और साफ्रिन के साथ अपने सास्ट नाया इस फूर्षिंग थैंक यू पुर्वान समार्थ, लोग्स रली वेड़। थैंक। आज मैने गुजराती संभारो बनाया है इसके साथ एक करीपता क्रीम फोम है और एक पैंसियर क्यूब और फिश जिसको मैने ब्राउन बटर में फिनिश किया है आपके पास एक बहुत बड़ा अड्वांटिक्स था जी मेरे साब से आपने उस अड्वांटिज को पूरी तरह से इस्तिमाल नहीं किया जबकि फिश है इस हेविली ओवरकोटी संभारो में निर्च बहुत तीज है अगर बात की जाए, प्रफॉर्मेंस की तो हर चीज कंपेर होती अपके पिश्ली डिश कैसी थी डिश में फ्रेशनेस है, लाइपनेस है जैसा आप चाते हो है, क्रेटिविटी है और मुझे इस दिश से प्राबलम नहीं है मुझे प्राबलम है जो पिश्ली डिश के साथ कंपेर करता है इसको प्रीविएस चालेंज में मैंने खुद के लिए एक बहुत हाई स्टैंडर्ड सेट किया था और जजी बहुत खुश थे बट नव लगते स्टैंडर्ड स्लिप Home Cooks, अब वक्त है फैसले का सबसे पहले मैं बुलाने चाहूँगा प्रदीप जी को सिधार्त और अनगा इसमें कुछ ताज्यूप की बात निये के प्रदीप, सिधार्त और अनगा आप तीनों की डिश इस चैलेंज में टॉप पर है The best dishes of this challenge Congratulations लेकिन आप तीनों में से सिर्फ एक ही हुम को खोगा जिसे इस पूरे हफते आराम मिलेगा यानि कोई चैलेंज नहीं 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 100% सेफ आज की वो डिश है अनगा It was a very surreal feeling कि एहली चैलेंगे मेरी दिश बेस सादिख होना It's an incredible feeling चलिए अब मैं भी अपने सामने तीन होमकुक्स को बलाऊंगा I'm very scared I might be the worst dish but I'm just hoping and praying कोई ऐसा एक और हो दिनेश अगे आई वाट अभी वो पिछले चैलेंज में उसका best dish था और इसको advantage मिला था आशेमा अश्विन अब तीनों किडिश इस चैलेंज में सबसे कमजूर थे जब कोई उमीद रखता है कि आप कुछ बहुत अच्छे से बनाओके advantage भी दे दिया, सब कुछ दे दिया फिर भी ये डिश अच्छा नहीं बना वो उमीद मुझे नहीं तोड़ना था और आज वो टूद किया वो होमकुक जो सीधा Elimination Challenge में जाएगा वो है अश्विन अश्विन आज आपकी डिश सबसे weakest थे Elimination आपका अगला चांस है वापस गेम में आने का Give your best अच्छा, I'll do that अच्छा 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 अच्छा